आज यूथ कांग्रेस का महा बीजेपी कार्यालय पर महा घेराव था, लेकिन उसको जिद्दोजहद के बाद वहाँ नहीं पहुंच पाए। और हमारे साथ कहीं इसकी अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ ये जो है प्रदेश यूथ प्रदेश उपाध्यक्ष हैं राकेश जी, पहले हम उनसे जानना चाहेंगे क्या प्लान था सर, कहाँ से कहाँ तक का आपका?
देखिए, दो दिन पूर्व जो बीजेपी के प्रभारी है राधा मोहन जी, उन्होंने हमारे जो सीनियर नेता है sachin pilot जी, हमारे जो दिवंगत प्रधानमंत्री है राजीव गांधी जी, उनके लिए उन्होंने हल्के शब्दों को काम में लिया, उन पर टीका टिप्पणी की। उसी को लेकर आज जो प्रदेश यूथ कांग्रेस के जो कार्यकर्ता थे वो जिला इकाई के नेतृत्व में प्रदेश कांग्रेस कार्यालय से जो भारतीय जनता पार्टी है वहाँ तक हमारे जाने का सब लोगों ने चर्चा करके वहाँ हम पैदल मार्च करने का और विरोध प्रदर्शन करने का हमारा कार्यक्रम था। उसी को लेकर हमने ये कार्यक्रम रखा था। उसमें हमने जो प्रभारी है उनका पुतला जलाया और सभी यूथ कांग्रेस कार्यकर्ता आज उनको चेताना चाहते हैं कि जो भारतीय जनता पार्टी के प्रभारी हैं वो जो हमारे नेताओं को टारगेट करना बंद करें, नहीं तो हमारे यूथ कांग्रेस कार्यकर्ता जो पूरे प्रदेश में जहाँ भी ये बीजेपी के जो नेता जाएंगे उनको घेरने का काम करेंगे, उनको काले झंडे दिखाएंगे, विरोध करेंगे। इसी को लेकर हमने ये कार्यक्रम रखा था।
यह तो वो माफ़ी मांगे, जब तक वो माफ़ी नहीं मांगेगा तो वो जहाँ कहीं भी राजस्थान में जाएगा हर जगह यूथ कांग्रेस उनको घेरने का काम करेगी, काले झंडे दिखाएगी और उनका बहुत ही कड़े शब्दों में उनका विरोध प्रदर्शन करेगी। अब कर दी ना स्टार्टिंग आज से, कल भी किया था हमने प्रदर्शन, आ, आगे जहाँ जहाँ वो जाएगा वहाँ वहाँ उसका विरोध करेंगे, उसको वापस भेजेंगे हम जहाँ से आए वहाँ। राजी जाएगा सही है ना, वैसे भेज देंगे।
हमारे साथ पूरा
पूजा भार्गव जी उधर। बिल्कुल, देखो ये जो कड़ी निंदा है, देखो एक पदाधिकारी होते हुए पहली बात तो उनको समझना चाहिए कि ये लोकतंत्र है। अगर आप किसी भी चीज़ के लिए टिप्पणी कर रहे हो, अनर्गल टिप्पणी कर रहे हो तो वो गलत है, जनता उसका जवाब देगी। और युवा कांग्रेस हर जगह इस चीज़ का विरोध करता है कि आपने ये टिप्पणी करी है जो गलत करी है, आपको इसके लिए माफ़ी मांगनी चाहिए। और हमारे युवा कांग्रेस की तरफ से ये प्रदर्शन बिल्कुल जोर शोरों से चलेगा और ये आगे भी चलेगा, इसके लिए उनको माफ़ी मांगनी चाहिए।
मैम आप क्या
पूजा भार्गव, प्रदेश उपाध्यक्ष युवा कांग्रेस। जिस तरीके से जो राधा मोहन अग्रवाल ने हमारे नेताओं के खिलाफ जो अनर्गल टिप्पणी की है, वो टिप्पणी का युवा कांग्रेस और संपूर्ण कांग्रेस पार्टी विरोध करती है। और जिस तरीके से आज हमने इनका पुतला फूका है और जिस तरीके से अगर इन्होंने अपनी अभद्र भाषा का प्रयोग बंद नहीं किया तो इसी तरीके से युवा कांग्रेस आगे भी इसी तरीके से आक्रोशित दिखाई देगी और गलत का विरोध करती रहेगी।
और रवि सिकदार हमारे साथ हैं।
आप यहाँ से कूच करना चाह रहे थे, नहीं जाने दिया गया, अब आगे क्या रणनीति रहेगी?
देखिए, जिस प्रकार से राधा मोहन अग्रवाल राजस्थान के प्रभारी बनकर आए हैं, ये उनके साथ वो हरकत हो गई कि बंदर के हाथ नारियल दे देना, क्योंकि वो जब से आए हैं वो कांग्रेस के ही नेता नहीं, भाजपा के नेताओं के लिए भी बेबुनियादी बातें कर रहे हैं। लेकिन मैं बताना चाहूँगा कि इन्होंने सस्ती लोकप्रियता हासिल करने के लिए हमारे भारत रत्न स्वर्गीय राजीव गांधी जी के लिए जिस भाषाओं का प्रयोग किया या शब्दों का चयन किया, वो बिल्कुल गंदे चयन थे, हम उनकी निंदा करते हैं। साथ ही बात करूँ राजस्थान स्तर पर, हमारे नेता, राजस्थान की आन बान शान, राजस्थान का स्वाभिमान, युवा हृदय सम्राट sachin pilot साहब के लिए जिस प्रकार का इन्होंने उदाहरण पेश किया, तो मैं उनको बताना चाहूँगा कि आपने गलत जगह हाथ डाला हुआ है। राजस्थान युवा कांग्रेस का कार्यकर्ता अपने स्वाभिमान से समझौता कभी भी नहीं करेगा और sachin pilot हमारे स्वाभिमान के रूप में हमारे प्रतीक हैं जो देश भर में अपनी बुनियाद कायम करने में लगे हुए हैं। आप देख सकते हैं कि sachin pilot साहब राजस्थान ही नहीं पूरे भारतवर्ष में है और वो इन लोगों का नाम लेकर, मैं तो आप मीडिया के साथियों से सवाल पूछना चाहूँगा कि आप राधा मोहन अग्रवाल नाम को जानते थे? जब से उन्होंने ये नाम लिए तब से राधा मोहन अग्रवाल को आप लोग जानने लगे हैं कि हाँ, राधा मोहन अग्रवाल नाम का कोई व्यक्ति है। लेकिन मैं आपके चैनल के माध्यम से खुली चुनौती देता हूँ कि आप माफ़ी मांगे, और आप माफ़ी मांगेंगे तो भी आपको माफ़ नहीं किया जाएगा, आपका पुरजोर तरीके से विरोध होगा। आप प्रभारी हैं, एयरपोर्ट के माध्यम से आप आएंगे, एयरपोर्ट पर आपको हमारा सामना करना पड़ेगा, जिलों में आप सभाएं लेने जाएंगे वहां पर आपको हमारा सामना करना पड़ेगा, सड़कों से आप निकलेंगे, युवा कांग्रेस का कार्यकर्ता आपके मुंह पर काली पोतने का काम करेगा। और मैं खुली चुनौती के साथ, पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, राधा मोहन अग्रवाल जिस स्पीड के साथ यहाँ पर आए थे उसे दोगुनी स्पीड के साथ राजस्थान का युवा कांग्रेस का कार्यकर्ता उनको उनके घर भेजने का काम करेगा।
आगे क्या रणनीति रहेगी, अब आगे कैसे आप प्लानिंग करेंगे?
मैंने बता दिया आपको कि ये जिलों में जाएंगे, ये सड़क मार्ग से जाएंगे, ये हवाई मार्ग से जाएंगे, किसी भी तरीके से जाएं, राजस्थान युवा कांग्रेस का कार्यकर्ता एक चट्टान की तरह उनके सामने खड़ा हुआ मिलेगा और उनको उनका सामना करने के बाद ही जाने दिया जाएगा। और राजस्थान युवा कांग्रेस का कार्यकर्ता इतना इतना सीधा नहीं है कि आप उनको पार करके चले जाएं। ये तो आज आप देख सकते हैं पुलिस को जिस तरीके से आगे किया, हमारी संख्या से चार गुना संख्या पुलिस की रखी, कब तक आपको पुलिस बचाएगी? हम आपको आज हमने खुली चुनौती देकर काम किया, कई बार ऐसा भी हो सकता है कि आप हमें अकेले कहीं दिख गए और हमने वहाँ तुम्हारा इलाज कर दिया। तो कांग्रेस का कार्यकर्ता इन पर पैनी नज़र बनाए हुए है और इनका इलाज करेगा और इनको इनके घर भेजने का काम करेगा।
आप क्या कहना है?
देखो, जो राधा मोहन जी ने जो बयान दिया है वो निंदनीय बयान है। हम तो ये, मैं तो ये रूप से खुली चुनौती देता हूँ जयपुर ग्रामीण के प्रभारी होने के नाते कि हमारे क्षेत्र में, मैं दौसा जिले से बिलोंग करता हूँ, जहाँ पर इन्होंने जो बयान दिया वो बयान दूसरे दिन वायरल हुआ, अन्यथा ये बयान अगर उसी टाइम वायरल हो जाता इनको दौसा जिले से नहीं निकलने दिया जाता। मैं खुली चुनौती के साथ कहता हूँ, राधा मोहन जी या तो माफ़ी मांगो अपनी सस्ती लोकप्रियता के लिए हमारे नेताओं पर, आदरणीय भारत रत्न राजीव गांधी जी के ऊपर, राहुल गांधी जी के ऊपर, हमारे नेता आदरणीय sachin pilot जी के ऊपर जिस तरीके के शब्दों का आपने प्रयोग किया है, हम अच्छी तरीके से युवा यूथ कांग्रेस का कार्यकर्ता अच्छी तरीके से इलाज करना जानता है। आपको जिस तरीके से आप प्रभारी बन के आए हैं, बिगर पद भी आप लौटेंगे यहाँ से। मैं ये शब्दों में कहना चाहता हूँ।
मैं ये कहना चाहूँगा कि जैसे राजस्थान की धरती पे अतिथि देवो भव का हम सम्मान करते हैं, तो हमारे लिए अतिथि थे वो भी प्रभारी जी बन के आए हैं तो, लेकिन उन्होंने अपने बयानों से, अपने शब्दों से हम राजस्थान की जनता को, राजस्थान के कार्यकर्ताओं को इतना आहत किया है कि अब हम यहाँ पे सम्मान की तो हमसे उम्मीद कर ही नहीं सकते, चाहे वो हमारे यूथ कांग्रेस का कार्यकर्ता हो, चाहे वो करनी सेना का मेंबर हो या कोई भी भारत राजस्थान का नागरिक हो, क्योंकि वो यहाँ पे अतिथि के द्वारा किया गया अपमान कभी बर्दाश्त नहीं करेगा। तो राधा मोहन जी से सबसे बड़ा मेरा निवेदन यही है कि माफ़ी मांग के आप अपने पाश्चात्य प्रायश्चित कर सकते हो और माफ़ी मांग के आप हमारे विरोध से बच सकते हो।
Thank you. तो ये देखिए सर, सचिन जो राधा मोहन जो प्रभारी हैं, बीजेपी के नए प्रभारी नियुक्त हुए हैं, आए हैं, उन्होंने जो बयान दिया था sachin pilot पे और राजीव गांधी, उसको लेकर यूथ कांग्रेस में बवाल, यूथ कांग्रेस की तरफ से आक्रोशित है युवा और धरना प्रदर्शन और की आंदोलन की जो चेतावनी है वो यहाँ से दे रहे हैं। तो कैमरा पर्सन नवाकांत के साथ मैं अभिषेक, जयपुर।